हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Jobs in Shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है state level police recruitment board Assam की तरफ से। जी हां दोस्तों, यह जॉब vacancy है SLPRB Assam Recruitment 2023, जिसे कि 211 कांस्टेबल पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात की जाए तो यह आपको चौदह हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी, जबकि जॉब लोकेशन आपका आसाम ही होगा। अगर वहीं बात कर लेते हैं इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया, तो इसे कंप्लीटली ऑनलाइन रखा गया दोस्तों। तो आइए बिना देर के इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हर रोज आपके लिए नई नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आते ही रहते हैं। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो जिन कैंडिडेट्स ने क्लास टेंथ पास कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात की जाए तो कैंडिडेट्स की आयु अट्ठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक होनी चाहिए एक जुलाई दो हज़ार बाईस से पहले तक। यानी जिन कैंडिडेट्स की आयु अट्ठारह वर्ष या उससे ज़्यादा है, चालीस वर्ष या उससे कम है, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर एज रिलैक्सेशन की बात की जाए तो ओबीसी और एमओबीसी कैंडिडेट्स को तीन साल तक का और एससी st कैंडिडेट्स को पाँच साल तक का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। वहीं एप्लीकेशन फी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी इसको आवेदन करने के लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क देने की आवश्यकता नहीं है। अगर बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस की, तो ये physical standard test, physical efficiency test, written test, document verification और इंटरव्यू पे ही बेस्ड होगा। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया सात जनवरी दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगी, जो कि पाँच फरवरी दो हज़ार तेईस तक चलेगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात बताऊं दोस्तों, इस vacancy से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप Official Notification भी Download कर सकते हो और अपने फॉर्म के लिए आवेदन करना भी स्टार्ट कर सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।